Hello students, welcome to my YouTube channel. तो स्टूडेंट्स, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के जो मैसेजेस आ रहे हैं कि कौन सी पेपर स्टाइल रहेगी, वो कन्फ्यूज़न जो है वो आज के इस लेक्चर में मैं आपको पूरा समझा दूंगा। बस अभी इस वीडियो के हिसाब से आप बिलीव करके 95% से लेके 99% इसी टाइप की पेपर स्टाइल आ सकती है, उसमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं होगा, ठीक है। और ये जो मैं बता रहा हूँ वो किसी परफेक्ट सोर्सेज के हिसाब से ही बता रहा हूँ, तो आपको जो मैं पेपर स्टाइल यहाँ पर जो भी बता रहा हूँ उसी हिसाब से हो सकता है कि आपकी एग्ज़ाम के अंदर पेपर स्टाइल आती, ठीक है। क्योंकि अभी रिया अभी देखा जाए तो जो एक दो एग्ज़ाम हुई है ना, जो इस न्यू पेपर पैटर्न से हुई है, तो उसके आधार पर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आपकी जो पेपर स्टाइल में कितने एमसीक्यू आएंगे वो इस वीडियो में हम देख लेंगे। ओके, तो देखो सबसे पहले तो इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर लो, और इस लेक्चर के बाद आने वाले एक वीक में काफ़ी सारे टॉपिक जिसमें एमसीक्यू है, फिल इन the blank है, मैच the column है, वो हमारी इसी यूट्यूब चैनल पे अपलोड होने वाले हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आप उस चीज़ को मिस ना करो, ठीक है। देखो लास्ट टाइम पे भी बहुत सारे ऐसे टॉपिक थे जो मैंने एग्जाम से पहले रखे थे और एग्ज़ाम में एग्जैक्टली वही टॉपिक आया था। और अभी इस बार हम गुजराती मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में रखने वाले हैं सभी वीडियो, तो आप अपने फ्रेंड वगैरह को भी शेयर कर लो, कॉलेजेस के जो गुजराती मीडियम के स्टूडेंट हैं उनको भी बोलो ताकि वो भी इस चीज़ को मिस ना कर पाए, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चैनल है जो गुजराती मीडियम में है लेकिन वो इतना परफेक्ट नहीं अपलोड कर रहे और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को फिर प्रॉब्लम होती है। इस वजह से गुजराती में भी हमें हम अपलोड करने वाले हैं क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मैसेजेस भी आ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए देखो मैं आपको बता देता हूं कि कौन से हिसाब से आपको कितने एमसीक्यू आएंगे। तो देखो सबसे पहला जो आपको रहेगा वो मैं आपको बताऊं कि पहला जो क्वेश्चन रहेगा जो 15 मार्क्स का रहने वाला है, ठीक है। और वो 15 मार्क्स का जो क्वेश्चन रहने वाला है उसमें तीन पार्ट बन सकते हैं, मतलब तीन अलग अलग टॉपिक हैं जिसमें देखा जाएगा तो आपको 8 क्वेश्चन पूछेंगे, मतलब 8 एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। 8 एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे और फिर आपको 4 क्वेश्चन ऐसे आएंगे जो फिल इन the blank होंगे, या तो फिर ट्रू फॉल्स होंगे, मतलब राइट या तो रॉन्ग वाले, ठीक है। ट्रू फॉल्स या तो फिल इन the blank, ये 4 क्वेश्चन हो सकते हैं। एमसीक्यू ज़्यादा नहीं आ सकते, 8 से लेके 10, मतलब मैं तो बोलूँ 8 से ज़्यादा शायद आए तो 10 आएंगे, बस उससे ज़्यादा नहीं आएंगे। और आपको 3 मार्क्स का कुछ मैच the column पूछेंगे, ठीक है। मैच the column आपको पता ही है, तो वो 3 मार्क्स का पूछेंगे।
ठीक है, मतलब आप देखो सबके एक एक मार्क्स मिलेंगे, ये आठ मार्क्स, ये चार मार्क्स और ये तीन मार्क्स, आपके पंद्रह मार्क्स हो गए और इसी टाइप से पेपर आएगा। ओके, पॉसिबल नहीं है कि आपके सारे क्वेश्चन एमसीक्यू आए, ठीक है, इसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम है। तो आप देखो ध्यान से समझो कि fill in the blank MCQ भी आ सकते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू आठ या दस, उससे ज़्यादा तो नहीं आएंगे। अभी सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है कि सर तीसरे और चौथे पॉइंट में, क्योंकि ये जो सेकंड पॉइंट है ना वो आपका रहेगा टोटल आठ मार्क्स का। ओके, आठ मार्क्स का रहेगा और ये आठ मार्क्स के जो टॉपिक है उसमें आपको कोई भी चार क्वेश्चन लिखने हैं, एनी फोर। ठीक है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एनी फोर, एनी फोर, और ये भी आउट ऑफ एट क्वेश्चन। इसमें एवरी क्वेश्चन आपको टू टू मार्क्स दिलाएगा, मतलब समझो हर क्वेश्चन के दो मार्क्स रहेंगे, two marks for each question, मतलब आपको चार क्वेश्चन लिखने हैं, दो मार्क्स का आठ हो जाएगा। अब ये हर एक चैप्टर से आ सकता है। अगर आप अकाउंट्स की बात करो तो अकाउंट्स के अंदर अगर आप देखो तो देखो मैं आपको बताता हूँ, रुको, यहाँ पर अगर मैं अकाउंट्स की थोड़ी बहुत बात करूँ तो देखो अभी बहुत सारे, देखो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो होने वाला है आपके, मतलब हो सकता है कि यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन पूछे, एक दो क्वेश्चन आपको फंड फ्लो से पूछ ले, ठीक है, मतलब दो क्वेश्चन आपको अकाउंट में फंड फ्लो से पूछ सकते हैं, ठीक है, ये भी फंड फ्लो से आ सकता है। ओके, फिर दो क्वेश्चन मतलब आपके कैश फ्लो से आ सकता है, ठीक है, कैश फ्लो से आ सकता है। ओके, फिर आपको दो क्वेश्चन रेशियो से भी आ सकता है, रेशियो एनालिसिस, मतलब गुजराती मीडियम के स्टूडेंट देखे तो गुणोत्तर विश्लेषण, ओके, फंड फ्लो, भंडोल प्रवाह पत्रक, रोकड़ प्रवाह पत्रक, ओके, इससे आपका क्वेश्चन आ सकता है। और आपको दो क्वेश्चन हो सकता है कि थियरी भी पूछ सकते हो, ओके, मतलब शॉर्ट शॉर्ट थियरी जो है आपकी वो भी यहाँ पर आ सकती है, मतलब यहाँ पर थियरी टॉपिक भी आ सकता है, ठीक है, जिसमें आपको किसी के एडवांटेज डिसएडवांटेज, ठीक है, ये सब पूछ सकते हैं। ये सब मैं आपको आने वाले नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मैं आपको बोल रहा हूँ ना कि शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आऊँगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वो टॉपिक मिस ना कर पाओ, ठीक है। चलिए अभी यहाँ पर जो थर्ड क्वेश्चन है उसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की कंफ्यूजन है कि सर कौन सा क्वेश्चन रहेगा। तो देखो इसमें आपको मेरे ख्याल से तीन ऑप्शन को ध्यान में रखना है, ठीक है। पहला ऑप्शन मैं आपको बता देता हूँ कि पहला ऑप्शन ये हो सकता है कि देखो रेशियो का थर्टीन मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है, थर्टीन मार्क्स का क्वेश्चन जो है वो आपका रेशियो का आ सकता है। और रेशियो के ऑप्शन में हो सकता है कि आपको रेशियो ही पूछे। देखो ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आप पुराना पेपर स्टाइल देखोगे ना तो यूनिवर्सिटी ये चाहती थी कि आप रेशियो तो कंपलसरी करो ही करो। आप कोई भी कोई पुराना पेपर स्टाइल देख लो तो उसमें ऐसा था कि ratio analysis is compulsory for ऑल, मतलब आपको वो करना ही है कैसे भी करके। ओके, तो हो सकता है कि न्यू पेपर स्टाइल में भी वही स्ट्रेटेजी कंटिन्यू रहे, मतलब रेशियो के ऑप्शन में रेशियो। तो तेरह मार्क्स का हो सकता है कि आपको रेशियो ही करना पड़े, ये मेरे को लग रहा है कि पहला ऑप्शन ये हो सकता है। अभी दूसरा ऑप्शन ये है कि आपको फंड फ्लो के ऑप्शन में कैश फ्लो पूछ ले। अब ये मैं किस आधार पे बोल रहा हूँ वो भी बता देता हूँ, क्योंकि देखो फंड फ्लो और कैश फ्लो का जो क्वेश्चन होता है ना वो पुराने पेपर में भी ऑप्शन में होता था, ठीक है, क्योंकि दोनों कभी कंपलसरी नहीं आएंगे। ऐसा नहीं होगा कि आपको फंड फ्लो भी करना पड़ेगा कैश फ्लो भी करना पड़ेगा। तो फंड फ्लो के ऑप्शन में कैश फ्लो आ सकता है ताकि आप दोनों में से कोई एक करो। अब ये थर्टीन मार्क्स में क्यों हो सकता है, क्योंकि फंड फ्लो और कैश फ्लो का क्वेश्चन आपने देखा होगा कि थोड़ा बड़ा क्वेश्चन होता है, एंट्रीज ज़्यादा होती है, तो उसका तेरह मार्क्स बनता है, ठीक है। तो ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है, ठीक है, ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो ये मैंने दो पॉसिबिलिटी बता दी। और अभी इसी चीज़ को अगर मैं आगे कंटिन्यू करूँ तो इसके बेस पे आपका जो चौथा क्वेश्चन है उसका भी कुछ पॉसिबिलिटी क्या बनेगा। देखो इसमें ए टॉपिक आएगा, उसमें ना आठ मार्क्स का पहला क्वेश्चन आएगा, ठीक है। और इसमें जो बी टॉपिक आएगा ना चौथा क्वेश्चन में, उसमें तो फिक्स ही है, थियरी आएगी, और ये छः मार्क्स की थियरी आएगी, ओके। और कौन सी थियरी पूछ मतलब पूछेंगे या तो पूछ सकते हैं, इंपॉर्टेंट थियरी, वो मैं आपको शेयर कर दूंगा, आप देख लेना यूट्यूब के कम्युनिटी ग्रुप में जाके आप वहाँ पर भी आप देख लेना, मैं थोड़े दिन में शेयर कर दूंगा, ठीक है, जो एग्जैक्टली कौन सी थियरी पूछ सकते हैं। अब यहाँ पर देखो दोनों मीडियम में शेयर करूँगा, गुजराती और इंग्लिश, तो आप प्लीज़ सभी गुजराती मीडियम के स्टूडेंट्स को भी इन्फॉर्म करो, ओके, और उनको भी ये वीडियो शेयर कर लो। अब देखो यहाँ पर जो प्रॉब्लम है ना वो ये है कि अगर इस हिसाब से कॉम्बिनेशन आता है तो फिर ये फिक्स है कि यहाँ पर फंड फ्लो के ऑप्शन में क्या पूछ लेंगे, कैश फ्लो। यहाँ पर फंड फ्लो के ऑप्शन में कैश फ्लो पूछ लेंगे, अगर ऊपर रेशियो के ऑप्शन में रेशियो आया तो, ओके। अभी ऐसा भी हो सकता है कि अगर ऊपर फंड फ्लो के ऑप्शन में कैश फ्लो आ गया तो फिर नीचे यहाँ पर रेशियो के ऑप्शन में रेशियो आ जाएगा। ये आपका कॉम्बिनेशन हो सकता है। बस इससे ज़्यादा अगर देखो आप पुराना पेपर स्टाइल को देख रहे हो ना, तो मेरे को यही एक संभावना दिख रही है कि इसी हिसाब से पेपर आ सकता है 99%। अब काफ़ी सारी कॉलेज की इंटरनल में जो था ना उसमें क्या था कि ऐसा कुछ पूछा था। देखो इंटरनल का भी बात बता दूं, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट मेरे को जो डाउट पूछ रहे हैं ना वो इंटरनल के बेस पे पूछ रहे हैं कि सर इंटरनल में ऐसा पूछा था तो यूनिवर्सिटी में कैसा आएगा। तो इंटरनल में बहुत सारी कॉलेज के अंदर इसके अलावा कुछ ऐसा पूछा था कि यहाँ पर रेशियो पूछा था और उसके ऑप्शन में यहाँ पर फंड फ्लो पूछा था, ओके।
और यहाँ पर भी रेशियो पूछा था और इसके ऑप्शन में कैश फ्लो पूछा था। ओके, ये भी कुछ कॉलेज के इंटरनल में पूछा था ऐसा। लेकिन यहाँ पर देखो एक चीज़ देखोगे ना तो फिर क्या हो जाएगा, कोई स्टूडेंट्स अगर हम जो कैश फ्लो और फंड फ्लो छोड़ के आ जाता है पूरा, ठीक है, अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसने फंड फ्लो और कैश फ्लो किया ही नहीं, सिर्फ रेशियो कर लिया, तो यहाँ से रेशियो और यहाँ से रेशियो, तो उसके तेरह मार्क्स और आठ मार्क्स फिर पूरे कवर हो जाते हैं। और ऊपर भी आपको दो क्वेश्चन तो रेशियो के आएंगे, तो वहाँ से आपके कितने मार्क्स हो जाते हैं, ठीक है, चार मार्क्स ऊपर हो जाएंगे, तो मतलब वो सिर्फ रेशियो के बेस पे पास हो जाएगा, ठीक है। तो ये फिर थोड़ा मेरे को ऑकवर्ड लग रहा है कि इस हिसाब से भले इंटरनल में पेपर आ गया, लेकिन इंटरनल में क्या होता है, बहुत सारी कॉलेज में ऐसा था कि रेशियो है और फंड फ्लो है, वो चैप्टर अच्छे से चलाया था कॉलेज के अंदर, तो कॉलेज में जितना पूछा मतलब चलाते हैं उस हिसाब से पेपर निकाला होता है, तो फिर इस हिसाब से फिर रहता है कि चलो कोई स्टूडेंट को कैश फ्लो अगर नहीं चलाया है कॉलेज में तो फिर रेशियो को भी कर सकते हैं। लेकिन यूनिवर्सिटी मेरे ख्याल से हो सके तो ये पेपर स्टाइल नहीं पूछेगी, ठीक है। तो ये दोनों में से ही कोई ऑप्शन आ सकता है और इसका चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि as per old paper style भी अगर आप देखो तो इसी हिसाब से पेपर स्टाइल आता था कि रेशियो कंपलसरी होता था और कैश फ्लो और फंड फ्लो ऑप्शन में होता था। अब यहाँ पर यूनिवर्सिटी सवाल यह है कि आपको थर्टीन में पूछती है या एट में पूछती है, वो एक थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट रहता है, वो फिर देखा जाएगा सीधा पेपर के टाइम पे कि क्या रहेगा। ओके, लेकिन जो मैंने बताया उसी हिसाब से आपका पेपर स्टाइल रहेगा। और देखो ये आठ मार्क का एमसीक्यू, चार फिल इन the blank आएंगे और तीन जो है वो मैच the column भी आएंगे ही आएंगे, ठीक है। और ये आपको मैं सब कुछ छोटे छोटे टॉपिकों में आने वाले नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डेली आपको थोड़े थोड़े लेक्चर के अंदर मैं करवाता जाऊंगा। जब तक एग्जाम होती है तब तक हमारे लेक्चर अपलोड होते जाएंगे, आप देखते जाना, ठीक है। तो ये आपका है। और थियरी कौन सी पढ़नी है वो भी मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बता दूंगा, या तो अगर मैं कम्युनिटी ग्रुप में ही अपलोड कर दूंगा, आप देख लेना। और मेरे telegram चैनल पे भी अपलोड कर दूंगा, आप हो सके तो नीचे से telegram लिंक पे ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर अभी आज से सब कुछ अपलोडेड होना स्टार्ट हो जाएगा वन बाय वन। ओके, सारी एग्जाम रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी हम अपलोड कर देंगे और इवन गुजराती इंग्लिश दोनों मीडियम में अपलोड करने वाले हैं, तो आप वहाँ से जाके ले लेना। ओके, चलिए तो देखो अभी कौन सा टॉपिक करना है, कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, मैं उसकी भी बात कर लेता हूँ। तो देखो आप कोई भी स्टूडेंट्स हो, चाहे गुजराती मीडियम चाहे इंग्लिश मीडियम, रेशियो का जो चैप्टर है जिसको हम गुणोत्तर विश्लेषण बोलते हैं, ओके, गुणोत्तर विश्लेषण, वो कभी मिस मत करो। वो चैप्टर हो सके तो सब कुछ करके जाओ। इसके फॉर्मूला बहुत अच्छे से लर्न करो। आप मेरे चैनल चैनल पे जाओगे ना तो इसके फॉर्मूला भी आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये अच्छे से कर लो, क्योंकि क्या है देखो मैं बताता हूँ कि अगर चलो आपको यहाँ पर रेशियो का कुछ क्वेश्चन अच्छे से आपने किया तो रेशियो से यहाँ से मेरे ख्याल से आपके तीन मार्क्स पक्के। मतलब अगर रेशियो का चैप्टर अच्छे से किया तो मैं मानता हूँ यहाँ से तीन तो मैं कम बोला, मैं मेरे को लग रहा है चार से पाँच मार्क्स रेशियो से आ सकते हैं। फोर टू फाइव मार्क्स का टॉपिक आपको रेशियो से आ सकता है। और यहाँ पर अगर दो क्वेश्चन आपके अच्छे से कर लेते हो तो ये आपके चार मार्क्स कवर कर लेगा, लेकिन उसके लिए आपको रेशियो अच्छे से करना पड़ेगा। फिर आप एक चैप्टर करोगे तो उसमें भी अगर कुछ कम, मतलब समझो उसमें भी सिर्फ इम्पोर्टेंट ही करके जाओगे तो फिर तो तकलीफ हो जाती है, क्योंकि चैप मतलब आप पेपर देखोगे तो काफ़ी वाइड हो गया अभी पहले के कंपेयर में। तो आप यहाँ पर ये कर लो। फिर हो सकता है कि अगर आपका नसीब अच्छा है और रेशियो यहाँ पर पूछ लिया तो आपके तेरह मार्क्स पक्के हैं, ओके। और चलो यहाँ पर भी पूछ लिया, ठीक है, तो फिर तेरह के जगह आठ, मतलब कुछ भी है, आपके तेरह और आठ मार्क्स तो आने वाले हैं, ठीक है, रेशियो से। तो अगर रेशियो समझो इधर पूछा तो तेरह मार्क्स हो गए और चार ऊपर सत्रह मार्क्स तो हो गए, ठीक है। और चार यहाँ से तो मतलब कंफर्म एमसीक्यू वगैरह रेशियो से थोड़े बहुत तो आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो आप देखो बीस इक्कीस मार्क्स तो लगभग रेशियो के चैप्टर से ही हो जाता है, इक्कीस मार्क्स जितना, बीस मार्क्स जितना अप्रोक्स, ठीक है। मैं मानता हूँ ये अप्रोक्स इतना तो हो ही जाता है, ओके। आप खुद चेक कर लो, इतना तो आपका रहेगा ही रहेगा रेशियो के। फिर आपका कैश फ्लो और फंड फ्लो, अगर आपका इतना अच्छे से अभी तैयारी नहीं हुआ है और एग्जाम नज़दीकी है अभी तो, तो आप क्या करो, कैश फ्लो और फंड फ्लो इसमें से कोई भी एक क्वेश्चन के ऊपर अच्छे से अपनी चॉइस रख के करो। देखो अगर जिस स्टूडेंट ने पहले से बहुत अच्छे से तैयारी किया है, जिसको अपना डिस्टिंक्शन लाना है, वो तो मैं आपको वही बताऊंगा कि मेरे कोर्सेज में जितने भी आपको लेक्चर अपलोड है ना वो सब कुछ कर लो, ठीक है। और मैंने तो जितने भी पेपर भी करवाया, देखो मैंने लगभग मुझे पता है तब तक दो हज़ार उन्नीस से लेके दो हज़ार उन्नीस से लेके अभी तक दो हज़ार तेईस जुलाई तक के मैंने सारे पेपर अपलोड किए। मतलब उन्नीस, उन्नीस के दो, फिर बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस के दो पेपर अपलोड किए, ठीक है। तेईस का मार्च का पेपर भी है, ठीक है, मार्च दो हज़ार तेईस का पेपर भी है। फिर दो हज़ार बाईस का पिछले साल का पेपर, ठीक है, जो नवंबर में एग्ज़ाम हुआ था। फिर दो हज़ार इक्कीस का पेपर है जो जनवरी में एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है। और दो हज़ार उन्नीस के लगभग मैंने दो पेपर अपलोड किया है, रेगुलर के और केटी के, मतलब इतने सारे पेपर अपलोड है।
ओके, और इस पेपर में एक दो एक दो क्वेश्चन अभी जो बाकी है उसका भी अभी रिकॉर्डिंग चल रहा है, आ जाएंगे थोड़े दिन में, ठीक है। तो इतने सारे पेपर अपलोडेड है। Okay, even Gujarati medium English medium दोनों में अपलोडेड है। तो आप सब कुछ ये करके जाओ। Okay, cash flow fund flow में से कोई एक अच्छे से पिकअप करो और देखो उसको भी करो, क्योंकि अगर कैश फ्लो फंड फ्लो अगर आपको समझो आठ मार्क्स में भी आते हैं तो मैं तो बोलूँ आठ में से आप एंट्री के हिसाब से चार या छः मार्क्स भी अच्छे से कवर करो, और जो भी एमसीक्यू मैं अभी आपको करवाने वाला हूँ उसके अंदर आपके चार पाँच मार्क के कुछ MCQ fill in the blank match the column वो भी हो जाएंगे कैश फ्लो फंड फ्लो के। और हो सके तो जितने भी कैश फ्लो फंड फ्लो पे आपको जो मैंने शॉर्ट क्वेश्चन यूट्यूब के चैनल पे भी अपलोड किया, आप जाके सर्च मारना, गुजराती इंग्लिश मीडियम दोनों के स्टूडेंट्स के लिए बोल रहा हूँ, दोनों आप सर्च मारो पूरे पिछले दस साल के, मतलब दो हज़ार बारह से लेके दो हज़ार उन्नीस तक के आपको शॉर्ट क्वेश्चन की फाइल मिल जाएगी, ठीक है। मतलब आपको पूरे वीडियो मिल जाएंगे गुजराती इंग्लिश, ठीक है, रेशियो फंड फ्लो के ऊपर। ओके, और नहीं मिलता है ना तो आप मेरे को मैसेज करो, मैं आपको उसकी लिंक सेंड कर दूंगा, या तो आप मेरे telegram चैनल पे चले जाओ, वहाँ पर मैं उसकी पूरी लिंक शेयर कर दूंगा, ठीक है। telegram चैनल ज्वाइन, ज्वाइन कर लो। तो देखो इतना तो हो जाएगा। तो मेरे को नहीं लगता कि आप कैश फ्लो फंड फ्लो में से कोई एक भी करते हो ना, तो मुझे लग रहा है कि यहाँ से भी आपके दस मार्क्स तो कहीं पे नहीं जाएंगे। फिर अच्छी बात यह है कि आप थियरी के छः मार्क्स भी कवर कर लो। ओके, तो थियरी के छः मार्क्स ऐड कर लो, चलो कहीं से भी तो छः मार्क्स थियरी के मतलब ऐड करो। तो ये आप मिला के मेरे को लग रहा है कि पैंतीस से लेके, मतलब समझो छः मार्क्स की थियरी, तो यहाँ पर अप्रोक्स आपके पैंतीस मार्क्स जितना कहीं पे नहीं जाएगा, ठीक है। आप पैंतीस छत्तीस मार्क का तो आपका कहीं पे मतलब नहीं जाने वाला, मतलब मैं ओवरऑल मानता हूँ थर्टी फाइव मार्क्स का तो आप लिख ही सकते हो, ठीक है, और ला भी सकते हो थर्टी फाइव मार्क्स। अब आपकी मेहनत के ऊपर है, फिर आपने अगर बहुत अच्छे से मेहनत किया है तो आप ज़्यादा भी लेके आ सकते हो, ठीक है। देखो मेरे बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी है जो मेरे को अभी मैसेज किया है जिसके इंटरनल में, अ, फोर्टी सिक्स है, फोर्टी फाइव भी है, ऐसे मार्क्स है, ठीक है, जो मेरे को पर्सनली मैसेज भी आया है। तो उन सभी स्टूडेंट्स को भी कॉन्ग्रेचुलेशन। ओके, काफ़ी सारा अच्छा मार्क्स आप लेके आए हो, तो अभी हो सकता है कि आने वाले UniversityExams में भी आप उसी चीज़ को कंटिन्यू करोगे। ओके, और देखो मैं आपको बता रहा हूँ कि नेक्स्ट, अ, हमारा कल से सभी टॉपिक के ऊपर शॉर्ट शॉर्ट वीडियो अपलोड होने वाले, ठीक है, तो उसको भी एकदम अच्छे से रेगुलरली देखते जाओ, दस पंद्रह दिन जो भी मिले उसको अच्छे से यूटिलाइज करो। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Good bye and take care and best of luck for your exam.